Hello everyone, good afternoon. एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने इस स्पेशल सेशन में, जहाँ पर हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं EVs में एनिमल चैप्टर के एमसीक्यूज। ठीक है, आज की क्लास में जैसे कि आप यूपी टेट हो, SUPERTET हो, कोई भी एग्जाम होता है तो आप सभी को पता है कि एनिमल हर एक सिलेबस में लिखा हुआ है। जंतुओं से रिलेटेड अगर आप सीटेट की बात करते हो तो अलग लेवल के क्वेश्चन रहते हैं, यूपी टेट की बात करते हो तो क्वेश्चन का लेवल अलग अलग रहता है, बाकी टॉपिक आपका सेम है। आज की क्लास में हम लोग क्या करेंगे, एनिमल से रिलेटेड ही एमसीक्यू सॉल्व करेंगे। ठीक है, जंतुओं से रिलेटेड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, तो आप सभी को इनके आंसर करने हैं। ठीक है, जंतु से रिलेटेड क्या करेंगे, एमसीक्यूज हैं आज की क्लास में। स्टार्ट करें, एक बार जल्दी से बताएँगे सभी लोग कि आपकी क्लास को स्टार्ट कर दें, जल्दी से बताएँगे और देखेंगे आज की क्लास का पहला प्रश्न। Hello, good afternoon Vijay, Aarti, Preeti, Piyush, Alkama, Rahul, सभी का स्वागत है जितने लोग भी हैं क्लास में, और सभी लोग जुड़ जाइए हमारे साथ। क्लास आपकी स्टार्ट हो चुकी है, तीन बजे से आपकी डेली क्लास रहती है। सैटरडे को आपकी क्लास नहीं हुई थी, कुछ टेक्निकल इशू था जिसकी वजह से हमने आपको बताया ही था कि साइंस स्पेशल क्लास होने वाली है। सैटरडे को थी लेकिन अभी नहीं थी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आगे जो सैटरडे आएगा उस पर हम दो घंटे का सेशन लेकर के आएँगे, तो पीछे वाला भी कवर हो जाएगा, आपको टेंशन नहीं लेनी है उसकी। स्टार्ट करेंगे आज की क्लास को, और आज एनिमल से रिलेटेड क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपको साइंस में भी पढ़ते हो, एनिमल किंगडम में, EVs में भी पढ़ते हो, और आपको दिखाएँगे कि EVs के यूपी टेट में यहाँ से किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और पूछे जाने के कैसे कैसे पूछे गए हैं बताएँगे। तो जीवों के निम्नलिखित प्रकारों में से छत्रक किससे संबंधित होता है? आप कुछ छत्रक इस तरीके से देखते हो ना, जमीन पर देखने को मिलते हैं छत्रक, जिन्हें क्या अम्ब्रेला जैसे होते हैं, ये किससे संबंधित होते हैं? एक प्रकार के मॉस हैं, शैवाल है, फर्न है, फंगस है या फिर लाइकेन है। इनका संबंध किससे होता है? गुड आफ्टरनून नवीन, अलकमा ने सी बताया, अनुराधा ने सी बताया है। जितने लोग भी रहते हैं क्लास में सभी को आंसर करना है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप क्लास को देख रहे हो, ठीक है, और आंसर नहीं कर रहे हो। Thank you जितने लोग भी हैं, आप प्लीज़ कमेंट दिखा दो हमें, क्योंकि आज कमेंट्स ही ठीक है। किससे संबंधित हो जाएँगे छत्रक हमारे, किससे संबंधित होते हैं? तो छत्रक हमारे फंगस, कवक से संबंधित होते हैं। ठीक है, कवकों को ही कहा जाता है। और ये कवक हमारे कहाँ पर उत्पन्न होते हैं? जहाँ पर भी सड़ी गली चीजें, जो भी चीजें होती हैं उन्हीं से ही उत्पन्न हो जाते हैं। जैसे कि आप सबने नाम सुना होगा मशरूम का, ठीक है, मशरूम का नाम सुना होगा, ये भी एक प्रकार की क्या होती है, फंगस होती है, कवक होती है। समझ गए कि नहीं? ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है और इस तरीके से ही पूछे जाते हैं। अगले प्रश्न पर चलेंगे, second question, which of the following is a nitrogen fixation bacterium. ठीक है, स्टेबलाइजिंग भी कह सकते हैं, फिक्सेशन।
या फिर नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरियम, नाइट्रोजन स्थिरीकारक जीवाणु कौन सा है? साल्मोनेला, राइजोबियम, स्यूडोमोनास या फिर ई कोलाई। आंसर करेंगे सभी लोग। चलिए बताएँगे इसका answer. Vijay only good vibes, बहुत बढ़िया। नवीन, प्रीति, अनुराधा, विजय, सुजाता, अलकमा, बहुत बढ़िया। बी आंसर बता रहे हैं सभी लोग, नाइट्रोजन स्थिरीकारक जीवाणु। ये वाला क्वेश्चन तो आपने यूपीटेट में देख रखा है, है ना। नाइट्रोजन स्थिरीकारक जीवाणु कौन सा हो जाता है? नाइट्रोजन स्थिरीकारक जीवाणु आपका राइजोबियम हो जाता है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए अवायवीय नाइट्रोजन फिक्सेसिंग बैक्टीरियम कौन सा हो जाता है, तो आप कौन सा, आप कौन सा नाम देखते हो? लेग्यूमिनस प्लांट में होता है राइजोबियम इज करेक्ट आंसर. बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। साल्मोनेला टाइफी आपको पता है टाइफॉइड से रिलेटेड हो जाता है, बाकी स्यूडोमोनास भी एक बैक्टीरिया होता है। ई कोलाई हमारे पेट में, इंटेस्टाइन में, या कर सकते हैं लार्ज इंटेस्टाइन में पाया जाता है ई को, ठीक है कि नहीं। क्लास्ट्रीडियम आपका क्या हो जाता है, देखो किसी ने आंसर नहीं किया। क्लास्ट्रीडियम आपका अवायवीय नाइट्रोजन फिक्सेसिंग बैक्टीरिया हो जाता है। आपके EVs के एग्जाम में ही क्वेश्चन पूछा गया था। अगला देखेंगे question number three, third question क्या कहता है? Litmus is obtained from, litmus जो कि अम्ल क्षार सूचक होता है, है ना, नहीं नहीं, लिटमस जो कि क्या होता है, अम्ल क्षार सूचक होता है। कौन से कलर का होता है लिटमस? ठीक है, लिटमस कौन से कलर का होता है? पर्पल कलर का जनरली देखने को मिलता है। ये किससे प्राप्त होता है? बैक्टीरिया से, जीवाणु से, लाइकेन से, विषाणु से, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। बताएँगे आपका लिटमस किससे प्राप्त होता है। बाकी लिटमस आप सभी को पता है अम्ल क्षार सूचक होता है, तो इससे क्या किया जाता है, टेस्ट भी किया जाता है अम्ल और क्षार का। और इसी के साथ में ये भी बताएँगे अम्ल जो है, अम्ल जो है लिटमस पेपर का कलर लाल को किसमें बदल देता है। अगर किसी अम्ल को, एसिड को लाल लिटमस पेपर पर डाला जाता है तो उसका कलर क्या कर देता है, लाल लिटमस पेपर को क्या कर देता है, कौन से कलर में बदल देता है। लाइकेन राइट आंसर बता रहे हैं, ओनली गुड वाइब्स। चलिए बताइए लिटमस का, लिटमस किससे प्राप्त होता है, इसका आंसर देना बिल्कुल सही है, लाइकेन से प्राप्त होते हैं, ठीक है। वही लाइकेन, लाइकेन को और किस नाम से जाना जाता है, लाइकेन हमारे वायु प्रदूषण सूचक होते हैं, ठीक है। लाइकेन हमारे क्या होते हैं, वायु प्रदूषण सूचक, एयर पॉल्यूशन इंडिकेटर होते हैं। और किसके द्वारा प्रदूषण को, सल्फर डाइऑक्साइड से ज़्यादा अगर के उससे अगर ज़्यादा प्रदूषण हो रहा है तो वहाँ पर लाइकेन उगते ही नहीं है। बाकी इनकी ट्रिक अनिल और छनल वाली आपको पता ही है, बहुत बढ़िया सुजाता बता रही है, बेस जो है ब्लू को ब्लू और रेड को ब्लू कर देता है, बढ़िया। चलिए आगे देखेंगे यीस्ट क्या होता है, एक प्रकार का यीस्ट इज अ ब्रायोफाइटा, शैवाल, कवक या फिर जीवाणु। बताएँगे क्या हो जाएगा, यीस्ट क्या होता है, यीस्ट क्या होता है, ये आंसर करेंगे। अनुराधा, विजय, प्रीति, स्वतंत्र, सुजाता, नवीन, आरती, बताएँगे क्या हो जाएगा। यीस्ट एक प्रकार का क्या होता है?
बी आंसर कर रहे कवक होता है या शैवाल होता है? यीस्ट क्या होता है? फर्मेंटेशन, बहुत बढ़िया। आंसर बताएँगे क्या हो जाएगा? क्या होता है? शैवाल होता है कि कवक होता है? ठीक है, एक प्रकार का फंगस होता है। ठीक है, सी वाला आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलेंगे। किसमें मदद करता है? यीस्ट का प्रयोग किसमें करते हैं? अल्कोहल में भी करते हैं, है ना? यीस्ट का प्रयोग किसमें किया जाता है? अल्कोहल में भी किया जाता है। तो आपका सी वाला आंसर बिल्कुल सही। आगे देखेंगे निम्नलिखित में से कौन प्रदूषण संकेतक पौधा होता है? वही पूछ रहा है, पॉल्यूशन इंडिकेटर प्लांट कौन सा है? Hello Vijay, pollution indicator plant कौन सा हो जाता है? शैवाल है, कवक है, लाइकेन है या फिर फर्न है? यहाँ पे बताएँगे, ब्रेड अल्कोहल बनाने में, ठीक है, बहुत बढ़िया। प्रदूषण संकेतक पौधा कौन सा हो जाता है? तो ये आपके कौन से हो जाते हैं? लाइकेन हो जाते हैं, ठीक है। क्या हो जाते हैं? लाइकेन हो जाते हैं। वायु प्रदूषण सूचक कहा जाता है किसको? लाइकेन को कहा जाता है। आगे देखेंगे, चिलगोजा, आप सबने सुना होगा, चिलगोजा निम्न में से एक प्रजाति के बीज से प्राप्त होता है। चिलगोजा किससे प्राप्त होते हैं? पाइन, ठीक है, पाम या फिर साइकस या फिर देवदार के पौधे से। किससे, किसके बीज से जो है हमें चिलगोजा मिलता है, बताएँगे। लाइकेन कवक, बहुत बढ़िया। धर्म, धर्म बता रहे हैं, धर्म वर्ष। लाइकेन जो है कवक और शैवाल के बीच की कड़ी होती है। साइकस सागो भी कहते हैं, हाँ बिल्कुल सही। आगे बताइए, इसे बताइए, चिलगोजा को किससे प्राप्त करते हैं? किसके बीजों से चिलगोजा को प्राप्त किया जाता है? पाइंस, पाइंस के पौधे से, ठीक है, पाइन से प्राप्त किया जाता है। ए वाला आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, ए आंसर, ए से चिलगोजा प्राप्त होता है। बाकी चिलगोजा के बारे में आप सबने सुना होगा, इसका इस्तेमाल किसमें किया जाता है? अभी प्लांट और एनिमल दोनों मिक्स है। सबसे लंबा जीवित वृक्ष कौन सा है? सबसे लंबा जीवित वृक्ष किसे कहा जाता है? यूकेलिप्टस को, सिकोया को, देवदार को या फिर पर्णांग? सबसे लंबा जीवित वृक्ष कौन सा होता है? ए भी बता रहे हैं, सी भी बता रही है। अपर्णा ने ए बताया है, स्वतंत्र पाल ने बी बताया है, सुजाता ने सिकोया बताया। सबसे लंबा जीवित वृक्ष, बहुत बढ़िया, सबसे लंबा जीवित वृक्ष, बहुत बढ़िया, सिकोया हो जाएगा, ठीक है। यूकेलिप्टस नहीं बताना है आपको, यूकेलिप्टस नहीं होगा, सबसे लंबा जीवित वृक्ष आपका सिकोया हो जाता है। नेक्स्ट देखेंगे, फलीदार पादपों की जड़ी में उपस्थित गांठों में पाए जाने वाले नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु कौन से होते हैं? वही जो पौधे होते हैं उनकी जड़ों में नाइट, गांठों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण जीवाणु होते हैं ना, वो कैसे होते हैं? मृतोपजीवी है, प्रोटोपघटनी है, सहजीवी है या फिर पराश्रवी है।
नाइट्रोजन स्थिरीकरण में आप सभी को पता है, जैसे मटर मटर कुल के पौधे होते हैं, लेग्यूमिनेसी कुल के पौधे होते हैं, इनके जड़ों में क्या होता है? इनकी जड़ों में बैक्टीरिया पाए जाते हैं। वो बैक्टीरिया क्या करते हैं? हमारे इन्वायरमेंट में जो नाइट्रोजन होती है, पौधे डायरेक्ट नाइट्रोजन तो ले नहीं पाते हैं, ये नाइट्रोजन को पौधे किस फॉर्म में लेते हैं? नाइट्रेट के फॉर्म में लेते हैं। और ये नाइट्रेट इनको कौन देता है? मिट्टी के सहारे यही बैक्टीरिया जड़ों में ले जाते हैं, जड़ों से पौधों में जाते हैं। तो वही कह रहा है कि गांठों में जो जीवाणु पाए जाते हैं वो कौन सा काम करते हैं? सहजीवी वाला काम करते हैं। अभी इन जीवाणुओं को खाना भी मिल जाता है और पौधे को क्या है, नाइट्रोजन भी मिल जाती है, तो दोनों को ही लाभ होता है। इस वजह से सिम्बायोटिक रिलेशन है, सहजीवी संबंध होता है। अगला देखेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन, जलीय फर्न जिसे जैव उर्वरक के रूप में उपयुक्त किया जाता है, ठीक है, यह वह क्या होता है? साल्विनिया, एजोला, मार्सिलिया या फिर टेरिडियम। जलीय फर्न जिसे जैव उर्वरक के रूप में प्रयुक्त किया जाता है, यह क्या होता है? इसका आंसर करेंगे। बहुत बढ़िया, सुजाता ने आंसर भी कर दिया है, एल्कमा ने बी बताया है, ठीक है। साइंस कितने बजे? साइंस की क्लास भी आपकी तीन बजे ही होती है। साइंस की क्लास आपको देखने को मिलेगी तीन दिन, ठीक है, थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे, तीन दिन आपको साइंस की क्लास देखने को मिलेगी, जिसमें कि हम आपको एमसीक्यू करवाएंगे, एमसीक्यू करवाएंगे और टॉपिक वाइज एमसीक्यू आ रहे हैं। जो सैटरडे होगा, सैटरडे को दो घंटे का एमसीक्यू सेशन लेकर के आ रहे हैं, क्योंकि इस बार आपकी क्लास हो नहीं पाई थी, स्टूडियो ही नहीं मिल पाया था, जिसकी वजह से सैटरडे वाली क्लास नहीं हुई थी। तो इस बार सैटरडे को दो घंटे स्पेशल क्लास चलेगा आपका, तीन बजे से पाँच बजे तक ही। इसे बताएंगे जलीय फर्न जिसे जैव उर्वरक के रूप में उपयुक्त किया जाता है वह कौन सा होगा? तो ये आपका क्या होता है, जलीय जैव उर्वरक के रूप में किसको प्रयोग करते हैं? एजोला का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, एजोला का प्रयोग किया जाता है, बी वाला आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा स्वपोषित ऑटोट्रॉपिक स्वयं अपना भोजन बनाते हैं? नमस्ते अमित। तितली है, शैवाल है, मशरूम है या फिर टिड्डा है? अभी आपको बताया था मशरूम किस में आता है, कवक में आता है, फंगस में। और आपको पता है फंगस जो है अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते, ठीक है, ग्रीन पिगमेंट ही, क्लोरोफिल ही नहीं उपस्थित होता है, जिसकी वजह से अपना भोजन नहीं बना पाते। लेकिन अगर हम एल्गी की बात करते हैं, ठीक है, तो इनमें क्या होता है, ग्रीन पिगमेंट जिससे फोटोसिंथेसिस कर लेते हैं, ठीक है। तभी तो कहा जाता है कवक और शैवाल के बीच में कौन सा संबंध होता है, सहजीवी संबंध होता है। एक खाना दे देता है, एक सहारा दे देता है। तो आपका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, बी वाला आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है, बी वाला आंसर। आगे देखेंगे question number eleven, in which of the following crops azolla and anabaena, बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला, एग्जाम में आपके पूछा भी गया है कि एजोला और एनाबीना का इस्तेमाल किसमें किया जाता है। निम्नलिखित में से किस फसल में एजोला एवं एनाबीना जैव उर्वरकों का उपयोग किया जाता है? गेहूं में करते हैं, चावल में करते हैं, सरसों में या फिर कपास में, किसमें किया जाता है? बहुत बढ़िया अनुराधा, शालू, सुजाता ने बताया राइस में, बहुत बढ़िया। एजोला और एनाबीना एक प्रकार के क्या होते हैं? बायो फर्टिलाइजर और इसका इस्तेमाल हम लोग किसमें करेंगे? कौन से वाले, किसमें? दाल, चावल, सब्ज़ी, रोटी किसमें किया जाता है? बताना है आपको। गुड आफ्टरनून दीक्षा, क्या हो जाएगा? बी वाला आंसर, चावल में किया जाता है ना? चावल में किया जाता है। एजोला और एनाबीना बायो फर्टिलाइजर का प्रयोग चावल में किया जाता है। अगला, दालें जो है पौधों के किस कुल से प्राप्त किए जाती हैं? लिलिएसी, साइकेडेसी, लेग्यूमिनेसी या फिर कवक। दालें पौधे पौधे के किस भाग से, किस कुल से, कौन से कुल से दालें हमें प्राप्त होती हैं? दाल हमको किससे मिलती है ये बताना है आपको। बहुत बढ़िया, लेग्यूमिनेसी कुल के पौधों से, ठीक है, लेग्यूमिनेसी कुल के पौधों से जो है हमें दालें मिलती हैं। दालों में खूब बढ़िया से प्रोटीन होता है। Thirteen number, what are the plants that grow in salt rich soil called? ठीक है, पौधे जो नमक युक्त मिट्टी में उगते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? नमक युक्त मिट्टी में जीरोफाइट, हाइड्रोफाइट, हेलोफाइट या फिर सक्यूलेट। बताएँगे क्या हो जाएगा अनुराधा, क्या हो जाएगा? नमक युक्त मिट्टी में जो उगते हैं उनको क्या कहते हैं? प्लांट और एनिमल दोनों ही इससे कवर हो जाएँगे आपके। प्रज्ञा सिंह, एल्कमा, शेष, आरती, विजय, बताएँगे इसका आंसर। नमक युक्त मिट्टी में जो उगते हैं, बहुत बढ़िया। तो जाता है हेलोफाइट कहा जाता है, क्या कहते हैं? हेलोफाइट। मरुस्थल में जो उगते हैं उन्हें क्या कह दिया जाता है? मरुस्थल में उगने वाले जो पौधे होते हैं उन्हें जीरोफाइट कह दिया जाता है। जल में उगने वाले को हाइड्रोफाइट कह दिया जाता है। अधिकांश कीट, अब यहाँ से एनिमल के क्वेश्चन स्टार्ट हो जाते हैं। How do most insect respire? जो छोटे कीड़े मकोड़े होते हैं वो कहाँ से, किससे श्वसन क्रिया करते हैं? त्वचा से, फेफड़ों से, क्लोम से या फिर वातक यंत्र से? कीड़े किससे श्वसन क्रिया करते हैं? आप ये ऐसा ही क्वेश्चन आपके super tet के एग्जाम में देखने को मिला था, तिलचट्टा के बारे में पूछा था। बहुत बढ़िया, ट्रैकिया से तिलचट्टा, super tet में साइंस में क्वेश्चन पूछा था तिलचट्टा के बारे में, ये किससे श्वसन क्रिया करते हैं? तो ये वात रंध्र जिसे कह दिया जाता है, ठीक है, ट्रैकिया से करते हैं। और ये किसके अंतर्गत आते हैं? ये हमारे ऑर्थोपोडा जितने भी कीट होते हैं तो ये सब किससे श्वसन क्रिया करते हैं? वेंटिलेशन सिस्टम बोल दिया जाता है वातक तंत्र से, या फिर ट्रैकिया जिसे कह दिया जाता है, ठीक है, जिसे ट्रैकिया कह दिया जाता है। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, मकड़ियां किस प्रजाति के अंतर्गत आती है? मकड़ी किस संघ के अंतर्गत आती है? मोलस्का संघ, एनिलीडा, निडेरिया या फिर ऑर्थोपोडा? बताएँगे मकड़ी किस संघ के अंतर्गत आती है? कॉकरोच ट्रैकिया, बहुत बढ़िया अनुराधा। मकड़ी किस प्रजाति के अंतर्गत आती है ये बताना है।
ये आपने ऑर्थोपोडा, आपको पता होगा ऑर्थोपोडा के बारे में सबसे बड़ा जंतु जगत में जो ये किसके अंतर्गत आते हैं? नॉन वर्टिब्रेट है ये। क्या है? नॉन वर्टिब्रेट अकशेरुक जंतु होते हैं। और ये सबसे बड़ा मतलब संघ जो है इन्हीं का पाया जाता है। जितने भी मकड़ी, तितली, जितने भी कीड़े होते हैं वो सब किसके अंतर्गत आते हैं? ऑर्थोपोडा जगत के अंतर्गत ही आते हैं। मोलस्का की बात करेंगे तो जैसे घोंगा और सीप, ठीक है, घोंघा और सीप किसके अंतर्गत आते हैं? घोंघा और सीप मोलस्का के अंतर्गत आते हैं। ऐसे ही एनेलिडा हो गया, ऐसे ही निडेरिया हो गया। आगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, लाइकेन जो एक नम जो है नम चट्टान में पर भी पारिस्थितिक अनु, अनुक्रम को प्रारंभ करने में सक्षम है। वास्तव में किनके सहजीवी सहचर हैं? हेलो मनीष सिंह राजपूत, ठीक है, किसके लाइकेन का क्या मतलब है? शैवाल और जीवाणु, शैवाल और कवक, जीवाणु और कवक, कवक और मॉस बताएँगे। लाइकेन का संबंध किससे है, क्या संबंध है? रेणु सिंह कैरी सिक्सटीन का बी, बहुत बढ़िया। सबसे सिंपल क्वेश्चन आज का तो यही है, आज की क्लास का सबसे सिंपल क्वेश्चन, लाइकेन का संबंध किसके किसके बीच में है? तो ये है कवक और शैवाल के बीच में, ठीक है, किसके किसके बीच में? कवक और शैवाल के बीच में है। तो क्या आंसर हो जाएगा? बी वाला आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे देखेंगे मानव जंतु विज्ञान में, ठीक है, नामकरण पद्धति, ये नामकरण पद्धति किससे रिलेटेड है? टैक्सोनॉमी से, ठीक है। नामकरण पद्धति तो ये किस भाषा का उपयोग किया जाता है? मतलब इसमें लैटिन भाषा का प्रयोग करते हैं, जैसे नहीं होता है मनुष्य का नाम, मेढक का नाम, आ, ये हम आपको करेक्ट कंफर्म करके बता देंगे रेणु का, ठीक है, ये हम आपको कंफर्म करके एक शॉर्ट वीडियो इस पे बना देंगे। लैटिन, फ्रेंच, स्पेनिश, ग्रीक बताएँगे जल्दी से। नामकरण, जैसे मेढक का नाम क्या होता है? राना टिग्रिना, है ना, तो क्या हो जाएगा? ये कौन सी भाषा में, किस भाषा का प्रयोग किया जा गया है ये बताएँगे, किस भाषा का प्रयोग किया गया है इसमें? बहुत बढ़िया, लकी यादव ने बताया लैटिन भाषा का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग किया जाता है? लैटिन भाषा का प्रयोग किया जाता है इसमें। ऑक्टोपस क्या है? एक एक ऑर्थोपोडा जगत के अंतर्गत आता है, चूल चर्मी प्रिकी हीट, या फिर हेमिकॉर्डेटा के अंतर्गत, या फिर सॉफ्ट शेल्ड मृदु कवची। ऑक्टोपस आप सब जानते हो, ऑक्टोपस किसके अंतर्गत आता है? ऑक्टोपस किसके अंतर्गत आएगा ये बताना है आपको।
बताएँगे सभी को बताना, मतलब ऐसा नहीं सिर्फ एक लोग बता के खड़े हो जाओ। ऑक्टोपस एक कठोर कवच होता है, ऑक्टोपस किसके अंतर्गत आता है? मोलस्का संघ के अंतर्गत। ऑक्टोपस किसमें आता है? मोलस्का संघ के अंतर्गत, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये किसमें चला जाएगा, ये किसमें चला जाएगा? मृदु कवची, बहुत बढ़िया, सॉफ्ट हेटेड। रेनू सिंह ने बताया, रेनू सिंह का, विजय का आंसर, रेनू सिंह, ये दो लोगों का सही आंसर बताया। ये हमारे मोलस्का संघ में आते हैं, ठीक है। मरुद भी जीरोफाइट्स किस दशा में उत्पन्न होते हैं? जीरोफाइट्स किस दशा में उत्पन्न होते हैं? ब्लैक एंड ड्राई, कृष्ण व शुष्क, शीत व आर्द्र, उष्ण व आर्द्र, शीत व शुष्क। बताएँगे जल्दी से, जीरोफाइट्स किस दशा में उगते हैं? कौन सी स्थिति चाहिए तब मरुस्थलीय पौधे उगते हैं? जाता ने 19 का सी बताया है, अनुराधा ने सी बताया है, ठीक है, ऐसे बता रहे हो। जीरोफाइट्स की बात कर रहा है, हॉट एंड ह्यूमिड, अच्छा जीरोफाइट्स की बात कर रहा है, गर्म एवं शुष्क, बहुत बढ़िया, ए आंसर होगा, कृष्ण एवं शुष्क। ब्लैक एंड ड्राई सॉइल चाहिए, ठीक है, ब्लैक एंड ड्राई सॉइल चाहिए तब होगा। बाकी उष्ण तो ठीक है, उष्ण में भी तो उगते हैं पौधे, ठीक है, ब्लैक एंड ड्राई चाहिए तब जीरोफाइट्स होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशिकीय जीव का उदाहरण है? इनमें से एक कोशिकीय कौन सा हो जाएगा? प्रोटोजोआ, इकाइनोडर्मेटा, एंथ्रोपॉड्स या फिर एनिलिडा। एक कोशिकीय जीव कौन सा है? एक कोशिकीय में आप सभी को पता होगा कौन कौन से आते हैं। एक कोशिकीय में कौन कौन से आ जाते हैं? प्रोटोजोआ, बिल्कुल सही, प्रोटोजोआ आपके एक कोशिकी के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, प्रोटोजोआ आपके एक कोशिकी के अंतर्गत आते हैं। बाकी जितने भी जंतु जगत होते हैं, जंतु जगत सभी के सभी किसमें आते हैं? मल्टी सेलुलर, मल्टी सेलुलर बहुकोशिकी, ठीक है, किसमें आते हैं? बहुकोशिकी में आ जाते हैं। अमीबा, पैरामीशियम, प्रोटोजोआ, ये सभी क्या, क्या होते हैं? एक कोशिकी। अगला देखेंगे, मकड़ी में कितनी जोड़ी आँखें होती हैं? मकड़ी में कितनी जोड़ी आँखें होती हैं ये बताना है। एक जोड़ी, दो जोड़ी, चार जोड़ी, आठ जोड़ी। मोजा नहीं है कितने जोड़ी, ठीक है। आँखें कितने जोड़ी मकड़ी में? मकड़ियों में कितने जोड़ी आँखें पाई जाती हैं? दो जोड़ी आँखें। थोड़ा सा और बढ़ाओ, थोड़ा सा रेट बढ़ाओ इनके प्रज्ञा।
अपर्णा का आंसर सही आया। इतने लोगों में अपर्णा का आंसर सही है। कितनी जोड़ी? चार जोड़ी आँखें पाई जाती हैं। मकड़ियों में कितने जोड़ी आँखें? चार जोड़ी आँखें पाई जाती हैं। आगे देखेंगे, निम्न में से कौन सा कीट नहीं है? कौन सा कीट नहीं है? कीड़ा ही नहीं है। तितली, कीट आप सभी जानते हो कीट किसके अंतर्गत आते हैं? ऑर्थोपोडा के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, अब इसमें से कीट कौन सा नहीं? तितली, तिलचट्टा, मच्छर, मकड़ी किसके अंतर्गत नहीं आएँगे ये बताना है आपको। क्या हो जाएगा? डी आंसर। कौन सा कीट नहीं है? आपको पता है मकड़ी आपकी ऑर्थोपोडा में आती है, ठीक है, लेकिन एक इस तरीके से कह सकते हैं तितली हो गई, तिलचट्टा हो गई, उड़ जाते हैं, मच्छर उड़ गए, तो ये इस वजह से इसको मकड़ी को रख दिया जाता है कि ये कीट नहीं है। ठीक है, मकड़ी को रख दिया जाता है। हाँ, अपवाद है, बहुत बढ़िया, मकड़ी को रख दिया जाता है। बाकी मकड़ी आपकी आती किसमें? ऑर्थोपोडा के अंतर्गत ही आती है। आगे देखेंगे केकड़े किस प्रजाति के अंतर्गत आते हैं? केकड़ा बताएँगे किसके अंतर्गत आता है? मोलस्का संघ के अंतर्गत, निडेरिया में, ऑर्थोपोडा में, प्लेटी हेलमिन्थिस में। केकड़ा बताएँगे किसके अंतर्गत आता है? केकड़ा मेरे पे आप क्वालिटी को बढ़ा लो एक बार से, क्वालिटी को बढ़ाओ। ऑर्थोपोडा में केकड़ा बिल्कुल सही, केकड़े जो है हमारे स्पेसीज जो है हमारे किसमें? ऑर्थोपोडा जगत के अंतर्गत आते हैं। निम्न में से कौन सी मीन है, मछली कौन सी है? Crayfish, cuttle fish, flying fish, silver fish. मछली इनमें से कौन सी है? एक मछली कौन सी है? बताएँगे क्या हो जाएगा? बिंदुपाल सी, सीता का सी, अनुराधा का डी। सिल्वर फिश तो आपको बताई थी, रजत मछली जो होती है ये हमारी मछली नहीं होती है, इकाइनोडर्मेटा में आती है। ये हमारी किसके अंतर्गत आती है? इकाइनोडर्मेटा संघ के अंतर्गत आती है। बाकी और कौन सी, एक मछली कौन सी है ये बताना है।
ठीक है, इसमें आपको बताना है इसमें मछली है कौन सी। क्या हो जाएगा? सी, बिल्कुल सही। सिल्वर फ़िश तो पेपर कॉपी, बिल्कुल सही। फ्लाइंट फ़िश, एक तरीके से फ्लाइंग फ़िश, उड़न मछली जो है हमारी कौन सी एक सही वाली मछली होती है, ठीक है, एक सही वाली मछली होती है। बाकी इनकी क्या विशेषताएँ होती हैं? मछलियों में कितने चैम्बर हार्ट होते हैं? मछलियों में कितने चैम्बर हार्ट होते हैं? तो टू चैम्बर हार्ट, ठीक है। मछलियों में कितने चैम्बर हार्ट होते हैं? तो टू चैम्बर हार्ट होते हैं। बाकी मछलियां जानते ही हो, समुद्र के पानी में भी, मीठे पानी में भी पाई जाती हैं, ठीक है, समुद्री पानी में भी, मीठे पानी में भी पाई जाती हैं। बाकी श्वसन क्रिया किसके द्वारा करती हैं? श्वसन क्रिया किसके द्वारा करती हैं? तो क्लोम के द्वारा, ठीक है। श्वसन क्रिया किसके द्वारा करती है? क्लोम्स के द्वारा या गिल्स के द्वारा करती हैं, ठीक है। अच्छा, इसी में ही एक क्वेश्चन पूछा जाता है आपका, इसी में ही क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो मछली होती है, मछली होती है, इनका शरीर जो है, इनका जो कंकाल होता है, स्केलेटल होता है, कौन सी मछली का कंकाल जो है उपास्थि का बना हुआ होता है, कार्टिलेज। कौन सी मछली का कंकाल कार्टिलेज का बना हुआ होता है? जल्दी से बताएंगे। सोना कुमारी, शाही शाहिद शाहिंदा, सुजाता, अपर्णा, स्वतंत्र, सोना, अनुराधा। कौन सी? सुजाता ने, बहुत बढ़िया। कौन सी वाली मछली का स्केलेटल उपास्थि का बना हुआ होता है? तो शार्क मछली, शार्क मछली उपास्थि की बनी हुई होती है। बाकी सारी जितनी मछलियां होती है उनके कंकाल जो है अस्थि के, बोन के बने हुए होते हैं, चाहे वो ट्यूना ले लो, रोहू मछली, इन सबके किससे बने हुए होते हैं? बोन के बने हुए होते हैं। आगे देखेंगे अगले प्रश्न पर, मछली किस अंग द्वारा श्वसन करती है? कौन से अंग द्वारा? नाक, फेफड़े, गलफड़े, पंख। मछली किसके द्वारा श्वसन क्रिया करती है बताना है। मछली किसके द्वारा श्वसन क्रिया करती है ये बताना है आपको। बहुत बढ़िया। मछली जो है गिल्स के द्वारा, गलफड़ों के द्वारा श्वसन क्रिया करती है, ठीक है, गलफड़ों के द्वारा श्वसन क्रिया करती है। आगे देखेंगे, निम्न में से किसकी उपस्थिति के कारण गिरगिट रंग बदलता है? गिरगिट में ऐसा क्या होता है किसके कारण रंग बदलता है? हीमोग्लोबिन, वर्णक, पिगमेंट, क्लोरोफिल या फिर वातरंध्र, स्टोमेटा। गिरगिट किसके कारण रंग बदलता है?
सभी को आंसर बताना है। गिरगिट किसके कारण रंग बदलता है? तो बहुत बढ़िया, गिरगिट में क्या पाया जाता है? पिगमेंट पाया जाता है। पिगमेंट वर्णक की वजह से जो है गिरगिट बोलते हैं ना, गिरगिट जैसे रंग मत बदलो, क्योंकि उसमें एक पिगमेंट पाया जाता है। निम्नलिखित उड़ने वाले जीवों में से कौन सा पक्षी वर्ग में नहीं आता है? एव्स कौन सा नहीं है? मैम टू का कोर्स कब से स्टार्ट है? होगी। अभी 20 तारीख से आपका 20 मार्च से आपका क्या होगा? परिणाम वाला बैच होगा, ठीक है। कौन सा पक्षी वर्ग में नहीं आता है? चमगादड़, कौआ, चील, तोता। पक्षी वर्ग में कौन सा नहीं आता है ये बताना है। बैट इज़ अ मैमल, चमगादड़, बहुत बढ़िया। ए, बिल्कुल सही। चमगादड़ आपका पक्षी वर्ग में नहीं आता है, बाकी कौआ, चील, तोता, ये सभी क्या है? पक्षी ही तो हैं, उड़ते रहते हैं। आगे देखेंगे किस युग में ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम, खुला परिसंचरण तंत्र किसका होता है? खुला परिसंचरण तंत्र किसका होता है? केचुआ तथा जोंक, मानव तथा वेल, कॉकरोच तथा सिल्वर फ़िश, टैडपोल, लार्वा तथा मछली, बताएँगे। ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम किसका होता है? अच्छा बहुत बढ़िया रेणुका, बहुत बढ़िया। ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम किसका होता है ये बताएँगे। खुला परिसंचरण तंत्र किसका है? 28 का ए। केचुआ और जोंक का, स्वतंत्र पाल सी बता रहे हैं, मुकेश का सी है। ए और सी के बीच में कंपटीशन है, देखते हैं कौन सा वाला सही होता है। कौन सा वाला सही होता है? पंज, कौन है ये? पुरंजय यादव ने सी, इंद्र प्रकाश का सी, भाई दो दो लोग सी बता रहे हैं, बहुत सारे लोग। क्या हो जाएगा? खुला परिसंचरण तंत्र किसका है? कॉकरोच और सिल्वर फ़िश का जो है सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा होता है? ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम है। बहुत अच्छा क्वेश्चन। फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन किसने दिया है? बहुत important question. Five kingdom classification किसके द्वारा दिया गया है? ये बताना है। ये किसने दिया है? विटेकर ने दिया है, ली कार्ल लीनियस ने, हैकल ने या फिर कोपलैंड ने? सिक्स किंगडम दिया है कोपलैंड ने। चलिए इसे बताएँगे, इसे बताएँगे इस प्रश्न का उत्तर। फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन किसके द्वारा दिया गया है? बहुत बढ़िया, विटेकर के द्वारा दिया गया है फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन। कौन कौन से आते हैं फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन में? वीडियो क्लियर नहीं है तो एक बार से क्वालिटी को बढ़ा लीजिए। जीवधारियों का वह समूह जो प्रकृति में परस्पर संकरण द्वारा संतान उत्पन्न करता है, संकरण करके संतान उत्पन्न करता है, वह क्या कहलाते हैं? उन्हें जीव कहते हैं, जाति कहते हैं, समष्टि कहते हैं या फिर बायोटिक कम्युनिटी, जैव समुदाय कहा जाता है। प्रकृति में संकरण के द्वारा संतान उत्पन्न होते हैं, एक दूसरे से क्रिया करके जो है संतान किसमें उत्पन्न होते हैं? जीवों में उत्पन्न होते हैं, एक जाति के होते हैं, संकरण द्वारा नहीं, एक उनकी पूरी जाति। बढ़ा दिया है फिर भी नहीं दिख रहा है, तो पता नहीं नेटवर्क इशू होगा आपके। बहुत बढ़िया, सुजाता ने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन नेम भी बताए, Monera, Protista, Plantae, Animalia for fungus. बहुत बढ़िया, ये है किसके द्वारा दिए गए? विटेकर के द्वारा दिए गए। बहुत बढ़िया, ओनली गुड वाइब्स भी बता रहे हैं, बहुत बढ़िया, बस आपको ऐसे ही आंसर करते रहने हैं, ठीक है। परस्पर क्रिया के द्वारा कौन संतान उत्पन्न करते हैं? जैव समुदाय करते हैं या फिर पूरी की पूरी जाति करती है? जाति के द्वारा किया जाता है, मतलब क्या है, जैसे शेर की एक अलग जाति हो गई, मानवों की एक अलग जाति हो गई, बंदरों की एक अलग जाति हो गई, संकरण के द्वारा संतान इसमें उत्पन्न होता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बी वाला आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे, इसे मैच कराना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसे कि कुछ जंतु हैं और उनके जगत दिए गए हैं। ऑक्टोपस हमारा किसके अंतर्गत आएगा? मत्स्य वर्ग, मत्स्य वर्ग के अंतर्गत, ऑर्थोपोडा में, मोलस्का में या फिर सिलेंट्रेटा में। जेलीफिश आपको पता होगा, जेलीफिश एक प्रकार की ट्रू फिश नहीं है, एक प्रकार की किसके अंतर्गत आती है आपको बताना है, तो हम थोड़ी बताएंगे। सिल्वर फिश बताना है, बॉम्बे वाला बतख बताएंगे किसके अंतर्गत आता है। भाई इनको साफ नहीं दिख रहा है, ऐसे कैसे हो सकता है? राइटिंग तो मतलब इसकी जो टाइप किया गया राइटिंग तो बहुत साफ है। ऑक्टोपस अभी सबसे पहले क्वेश्चन में बता चुके हैं, ऑक्टोपस हमारा किसके अंतर्गत आता है? मोलस्का संघ के अंतर्गत आती है। जेलीफिश आपको बताई गई है कि जेलीफिश एक प्रकार की मछली नहीं होती है, ठीक है। जेलीफिश एक प्रकार की मछली नहीं है, जेलीफिश हो गई, समुद्री एनोमीन हो गया, ये आपके सिलेंट्रेटा के अंतर्गत आते हैं। सिल्वर फिश आपको बताया गया रजत मछली, ये हमारी मछली नहीं होती, ये भी हमारी ऑर्थोपोडा जगत के अंतर्गत नहीं आती है, ये हमारी इकाइनोडर्मेटा, गलत लिखा हुआ है इसमें, ये हमारी इकाइनोडर्मेटा के अंतर्गत आती है। बॉम्बे बतख का बताएंगे, ठीक है। इस तरीके से हमारा क्या हो जाएगा, ए वाला आंसर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। कौन सा वाला आंसर हो जाएगा? ए वाला आंसर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आगे देखेंगे कौन सा एक भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा हो जाएगा? खारे पानी का मगरमच्छ, ऑलिव रिडले टर्टल, गंगीय डॉल्फिन, गंगाई डॉल्फिन या फिर घड़ियाल। बताएंगे भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव और इसे कब घोषित किया गया? भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? स्वतंत्र पाल ने बता दिया सी, गंगा डॉल्फिन है ना। गंगा डॉल्फिन इसे कब घोषित किया गया भारत का जलीय जीव? आगे देखेंगे अगला प्रश्न, प्रोकैरियोटिक कौन होते हैं? प्रोकैरियोटिक कौन है? वे जंतु जिनमें तंत्रिका तंत्र भली भांति विकसित नहीं होती है, वे जीव जिनमें केंद्रक सुविकसित नहीं होते हैं, वे प्राचीन पौधे जिनमें संवहन तंत्र सुविकसित नहीं होते हैं, वे पौधे जिनमें पुष्प व बीज उत्पन्न नहीं होते हैं। बताएंगे क्या हो जाएगा? प्रोकैरियोटिक जीव कौन से होते हैं?
प्रिमिटिव, है ना? एक प्रकार के प्रिमिटिव सेल होती हैं, आपको बताया गया है। प्रोकैरियोटिक में जो है क्या क्या होती है, जो केंद्रक होता है वो पूरी तरीके से विकसित नहीं होता है। जो केंद्रक होता है वो पूरी तरीके से विकसित नहीं होता है और प्रोकैरियोटिक में ही सेवेंटी एस टाइप के क्या पाए जाते हैं, राइबोसोम पाए जाते हैं। ठीक है, सेवेंटी एस टाइप के ही राइबोसोम पाए जाते हैं। तो करेक्ट आंसर आपका कौन सा वाला हो जाएगा? बी वाला आंसर आपका सही हो जाएगा। आगे देखेंगे thirty four, question number thirty four, निम्न में से कौन सा कथन सही है? विषाणु में ऊर्जा उत्पादन हेतु एंजाइम नहीं पाए जाते हैं। विषाणुओं को किसी भी कृत्रिम माध्यम में संबंधित किया जा सकता है। विषाणु एक जीव से दूसरे जीव में केवल जैविक वाहकों के द्वारा ही स्थानांतरित होते हैं। कौन सा वाला सही हो जाएगा? बहुत बढ़िया, ये अभी अच्छा चलो बता देते प्रोकैरियो अभी सेल वाला चैप्टर आपको क्लास में करवाया गया है, ठीक है, यूट्यूब पर ही तीन बजे सेल चैप्टर करवाया गया है, आप लोग जा करके उसको देखिए। प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में डिफरेंस भी बताया है उसमें, ठीक है, डिफरेंस भी बताया गया, मतलब थ्योरी हमने आपको करवाई है उसकी। चलिए इसे बताएँगे कौन सा वाला कथन सत्य है। तो आपको पता होगा कि विषाणु में ऊर्जा उत्पादन के लिए एंजाइम नहीं पाए जाते, ये तो बिल्कुल सही है, लेकिन किसी भी विषाणु किसी भी कृत्रिम माध्यम में संबंधित किया जा सकता है, तो ये गलत है। विषाणु एक जीव से दूसरे केवल जैविक वाहकों के द्वारा ही स्थानांतरित होते हैं, तो ये भी गलत है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ओनली ए वाला सही हो जाएगा, ठीक है, ओनली ए वाला आपका करेक्ट हो जाएगा। आगे देखेंगे, वे सूक्ष्म जीव जो सड़े गले पदार्थों को तरल पदार्थों में बदल देते हैं, सड़े गले पदार्थ को तरल पदार्थ में बदलते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? बैक्टीरिया कहते हैं, फफूंदी कहते हैं, विषाणु कहते हैं, या फिर अपघटक कहा जाता है। क्या कहते हैं इनको? इन्हें क्या कहा जाता है? सूक्ष्म जीव जो सड़े गले पदार्थों को तरल पदार्थों में बदल देते हैं, सड़े गले को तरल पदार्थों में, उन्हें डीकम्पोजर कहा जाता है, अपघटक कहा जाता है। ठीक है, क्या कहते हैं? डीकम्पोजर कहते हैं, अपघटक कहा जाता है। डी वाला आंसर आपका सही है। किस वैज्ञानिक ने विषाणु की खोज करी है? विषाणु की खोज, ठीक है, या इसी में ही आपका आ जाता है। चलो विषाणु की पूछ रहा है ना तो बहुत अच्छा है। फिर इसी के साथ में ये भी बता देना, जीवाणु की खोज किसने करी है? ठीक है, इसी में ही आप ये भी आंसर करोगे, जीवाणु की खोज किसके द्वारा करी गई है? विषाणु की खोज किसने करी है? एमपी डाकल्स ने, हक्सले ने, इवानोवस्की ने या फिर हेल्डेन ने। विषाणु की खोज किसने करी है? फिर इसी में बताना है जीवाणु की खोज किसने करी है। बहुत बढ़िया, ल्यूवेन हॉक ने। जीवाणु की खोज किसने करी है? ल्यूवेन हॉक।
ल्यूवेन हॉक ने जीवाणु की खोज करी है और इन्होंने ही सबसे पहले किसको देखा था? जीवित कोशिका को देखा था। ठीक है, लिविंग सेल को सबसे पहले किसने देखा था? ल्यूवेन हॉक ने देखा था, दांत की खुरचन में देखा था। विषाणु की खोज किसने करी है? तो विषाणु की खोज इवानोवस्की ने करी है। ठीक है, विषाणु की खोज किसके द्वारा करी गई है? विषाणु की खोज इवानोवस्की के द्वारा करी गई है। आगे देखेंगे, निम्नलिखित में से किस जंतु में तंत्रिका तंत्र नहीं पाया जाता है? तंत्रिका तंत्र किसमें नहीं पाया जाता है? जोंक में, अमीबा में, फीता कृमि में या फिर घोंघा में? बताएंगे क्या हो जाएगा? तंत्रिका तंत्र किसमें नहीं पाया जाता है? नर्वस सिस्टम किसमें नहीं पाया जाता है? हेलो अमर उपाध्याय, बताएंगे जोंक में, अमीबा में, फीता कृमि में जिसे टेप वॉर्म कहा जाता है, और या फिर घोंघा में। पता ही होगा घोंघा और सीप किसके अंतर्गत आते हैं? मोलस्का संघ के अंतर्गत आ जाते हैं। तो तंत्रिका तंत्र पूछ रहा है ना, नर्वस सिस्टम की बात कर रहा है। अमीबा में नर्वस सिस्टम नहीं पाया जाता है, ठीक है, अमीबा में नर्वस सिस्टम नहीं पाया जाता है। ठीक है, अगले प्रश्न पर चलेंगे। सबसे उपयुक्त पदानुक्रम मतलब, मतलब एक हायरार्की दी गई है चार चार ऑप्शन की, आपको बताना है डिवीजन से क्लास, क्लास से लीनिएज, फिर उसके बाद फिर उनका गढ़ आ जाता है, नहीं होता है, फिर क्लास, क्लास से क्लैन, वर्ग, कुल, वंश, जाति है। हिंदी देख लेना, इसमें तो गलत गलत ट्रांसलेट कर दिया गया है। गढ़ से कुल, जैसे अपने वो नहीं होता है कि तुम्हारा गढ़ क्या है। मैम मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट में सीटेट पेपर वन एक सौ दस मार्क्स आए, सेकंड पेपर में एक सौ पाँच। ये बहुत बढ़िया अनुराधा, बहुत बढ़िया, बस आप पढ़ते रहो, ठीक है। बाकी तो सभी टीचर मेहनत कर रहे हैं आपके लिए, बस वही कहते हैं ना, जितनी भी क्लासेस होती हैं, भले ही दस मिनट की हो, पाँच मिनट की हो, सारी देखा करो, ठीक है। सब मिला करके तुम्हें रिजल्ट दिलवाएंगी। सिर्फ एक क्लास से कुछ नहीं होता कि आप हमारी क्लास में आए, एक क्लास देख लिए, बस सोचो कि तीर मार दिया, ऐसा कुछ नहीं होगा। सब देखना पड़ेगा तब कुछ जा करके कुछ होगा। गढ़ से कुल, कुल से वंश, वंश से जाति, कुल से वंश, वंश से जाति, जाति से गढ़। बताएंगे जल्दी से सबसे उपयुक्त पदानुक्रम कौन सा हो जाएगा, इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे। बी आंसर बता रहे हैं सब लोग, भाई कॉपी पेस्ट मत करो, देख लो एक बार से फिर से। सबसे पहले क्लास आ जाता है क्या, सबसे पहले वर्ग आ जाता है क्या? डी इंग्लिश ऑप्शन गड़बड़ है, हाँ वही तो कह रहे हैं इंग्लिश वाले गड़बड़ है, तभी तो इंग्लिश नहीं पढ़ रहे, हटा दो इंग्लिश को, ठीक है। क्या हो जाएगा, सबसे पहले गढ़ होता है, गढ़ से बोलेंगे ना इनका गढ़ क्या है, गढ़ से फिर इनका कुल क्या है, कुल के बाद कहेंगे कौन से वंश से हैं, वंश के बाद में कहेंगे जाति बताओ क्या है। जैसे अपने लोगों में ही नहीं होता है, अच्छा ये है, इनमें भी ये वाले नहीं, इनमें से कौन से वाले हैं, फिर वो नहीं, उनमें से वो कौन से वाले हैं, तो ऐसे पता किया जाता है ना। तो ऐसे ही कहा गढ़ से कुल, कुल से वंश, वंश से जाति। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी वाला आंसर आपका सही हो जाएगा। कौन सा कवक खाने के लिए उपयुक्त होता है?
खाने के लिए कौन सा कवक उपयुक्त होता है? एमानिमेटा मस्कारिया, सक्लिरो, सक्लिरोडर्मा नीटिडम, मोरेकेला एस्कुलेंटा या फिर सिम्पवल्म फ्रेगमोइडिस। बताएँगे खाने वाला कवक। ऐसा क्वेश्चन आपका, ऐसा क्वेश्चन आपका यूपी टेट के EVs में पूछा गया है। खाने वाला कवक कौन सा है? ये एज इट इज हमें ऐसा कि पता नहीं क्यों मेरे दिमाग में आ रहा है कि ये मार, मार्केला लिखा हो, मार्सिलिया एस्कुलेंटा, ये एज इट इज आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। हाँ चलिए बताइए जल्दी से, खाने वाला कवक कौन सा हो जाएगा? बिल्कुल पापा की परी सी वाला, मार्सिलिया एस्कुलेंटा, ये आपका खाने वाला कवक होता है। ठीक है, कुछ कवक खाए भी जाते हैं, कुछ कवक आपके जहरीले होते हैं, तो यही मार्सिलिया एस्कुलेंटा आपका खाने वाला कवक है। अगला question number forty, question number forty देखेंगे, निम्न में से किसके निर्माण में जीवाणुओं की भूमिका नहीं होती है? नहीं पता कोई, जिनको नहीं पता कोई दिक्कत वाली बात नहीं, सब आ जाएगा। किसमें जीवाणुओं की भूमिका नहीं होती? पनीर में, दूध से पनीर बनता है, लैक्टिक अम्ल में, दही में या फिर सिरका में, किसके जीवाणु की भूमिका ही नहीं होती है, ये आपको बताना है। दूध से दही बनने में तो लैक्टोबैसिलस इस्तेमाल होते हैं, दूध से दही बनने में, लेकिन दूध से पनीर बनने में नहीं होता। पनीर तो फट जाता है ऐसे ही, है ना, दूध फट जाता है तो पनीर बन जाता है, तो वही पनीर बनने में किसी प्रकार के बैक्टीरिया की जरूरत नहीं होती है। आगे देखेंगे 41, 45 क्वेश्चन रखे हैं बहुत ही अच्छे से, 45 क्वेश्चन इस क्लास को देख लोगे बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहेगी आपके एग्जाम में। डायनासोर को निम्नलिखित में से किस वर्ग के अंतर्गत रखा गया है? डायनासोर किसमें आते हैं? सीनोजोइक सरीसृप में, मीस, ये इंग्लिश वाले जो है ना घर से गड़बड़ लिख गए ट्रांसलेशन में, इधर का उधर कर दिया गया, मैं ऐसा लग रहा है। राधे राधे शिवांगी। सीनोजोइक सरीसृप, मीजोजोइक, पैलियोजोइक या फिर मेजोजोइक, बताएँगे जल्दी से, जल्दी से बताएँगे। डायनासोर हमारे किसके अंतर्गत आते हैं? एक प्रकार के क्या होते हैं? रेप्टाइल है, सरीसृप है डायनासोर। शाइंदा खान के ऑप्शन ही नहीं समझ आ रहे क्या लिख रही है। किसके अंतर्गत आ जाएँगे? डायनासोर हमारे एक प्रकार के सरीसृप होते हैं। कौन से सरी? मेसोजोइक सरीसृप, इंग्लिश में भी यही कहेंगे मीजोजोइक, ठीक है। मीजोजोइक जो है, मीजोजोइक रेप्टाइल्स के अंतर्गत आते हैं आपके डायनासोर। अगला देखेंगे सिट्रिक अम्ल के उत्पादन का औद्योगिक स्रोत क्या है? सिट्रिक एसिड के उत्पादन का औद्योगिक स्रोत जो है साइट्रस वाले फल, खट्टे वाले जो फल होते हैं, बैक्टीरिया, एस्परजिलस या फिर पेनिसिलियम, ठीक है। खट्टे फल, साइट्रिक फल के उत्पादन का औद्योगिक स्रोत क्या होता है, कहाँ से उत्पन्न होते हैं खट्टे वाले फलों का, ये बताना है। औद्योगिक स्रोत क्या है?
मैम मेरा सही मैम, आप मेरा नाम ले लीजिए। हाँ विकास, आप बहुत विकास कर रहे हैं। ठीक है, बढ़िया है, सही सही आंसर दो, देते रहो। क्या हो जाएगा? औद्योगिक स्रोत, सिट्रिक फल अम्ल जो होता है उसके उत्पादन का औद्योगिक स्रोत क्या होगा? ए बता रहे हो, बी बता रहे हो, सी बता रहे हो, क्या बता रहे हो? एस्परजिलस, इनका औद्योगिक स्रोत खट्टे फलों का एस्परजिलस होता है। सी वाला आंसर आपका सही है, किसी ने भी सही नहीं बताया, किसी ने भी नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। एस्परजिलस होता है, इनसे उत्पन्न होता है। पृथ्वी पर सबसे प्राचीन जीव कौन सा है? सबसे पुराना जीव तुम्हारे दादा के दादा के दादा के बाबा है। सबसे प्राचीन जीव नीले हरित शैवाल, फंगस, अमीबा, युगलिना बताएंगे। सबसे परिणाम बैच फ्री नहीं, परिणाम बैच आपका 20 तारीख से क्लासेस स्टार्ट होंगी। आज इससे रिलेटेड कुछ चीज़ें, कुछ शॉर्ट वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन दे देंगे कि कौन से वाले महापैक में कौन सा वाला बैच मिल रहा है, क्योंकि एग्जैक्ट अभी हमें पता नहीं, तो हम आपको पता करके बता देंगे। पृथ्वी पर सबसे प्राचीन जीव कौन सा है? सबसे प्राचीन जीव आपका ब्लू ग्रीन एल्गी, नीला हरित शैवाल है। ठीक है, क्या हो जाएगा? नीला हरित शैवाल। आगे देखेंगे कौन सा कवक खाने के लिए, आप तो सही बता देना इसे, कौन सा कवक खाने के लिए इस्तेमाल होता है? अब इस प्रश्न का उत्तर सभी लोग सही देंगे, क्या हो जाएगा? एमा एमानिटा मर मस्कारिया, सक्लिरोडर्मा निटिडम, मार्केल मार्सिलिया एस्कुलेंटा, सिल्वम फ्रेगमोडियस। अब सभी का आंसर, मतलब बहुत तेजी से आप आंसर करना, क्योंकि रिपीटेड क्वेश्चन है ये वाला। सब बहुत तेजी से आंसर करना, सबके एक जैसे आंसर दिखने चाहिए बिल्कुल। इकरार गौर, नीतू कुमारी, पापा की परी, अनु यादव, प्रज्ञा, काजू, ऋषभ, शाइंदा, गौरव, संजय, मुकेश, अलकमा, विकास, नीतू, गुलफसान, शाहिंदा, अंशु, साइमा, बिल्कुल सही। मार्शिलिया एस्कुलेंटा ये आपका खाने वाला कवक हो जाता है। अगला देखेंगे, आधुनिक मानव के निकटतम पूर्वज कौन है? ठीक है, सब सब चलवा देंगे, हम ही तो चलवाएंगे। आधुनिक मानव के निकटतम पूर्वज कौन है? जावा मानव, क्रोमैग्नॉन मानव, निएंडरथल मानव या फिर पेकिंग मानव? बताएंगे आधुनिक मानव के निकटतम पूर्वज कौन हो जाएंगे। इसी के साथ में आपको बताना है कौन से मैमल्स स्तनपायी अंडे देते हैं, ये बताना है। कौन से मैमल्स अंडे देते हैं, आपको इसका आंसर करना है। आधुनिक मानव के निकटतम पूर्वज कौन है, ये भी बताना है।
आधुनिक मानव के निकटतम पूर्वज कौन हो जाएँगे? तो क्रोमैग्नोन मानव। कौन से हो जाएँगे? क्रोमैग्नोन मानव। बी वाला आंसर हो जाएगा। बहुत बढ़िया विजय आंसर कह रहे हैं। चमगादड़ कौन बता रहा बीच में? कौन से अंडे देते हैं? तो आप सबने सुना होगा एकिडना और प्लेटिपस का नाम। एकिडना और प्लेटिपस का नाम सुना होगा, ये क्या होते हैं? ये अंडे देते हैं, ये ऐसे मैमल हैं जो कि अंडे देते हैं। बाकी आधुनिक मानव के पूर्व, निकटतम पूर्वज के क्रोमैग्नोन मानव। एक लास्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी शैवाल प्रजाति भोजन के रूप में प्रयोग करी जाती है? एक शैवाल को जिसको हम खाते हैं उसका नाम बताएँ। ऐसा भी क्वेश्चन आपके यूपीटेट में पूछा गया है। अलवा है, नॉस्टॉक है, अम्बलिकस है या फिर ये सभी। लास्ट क्वेश्चन आज की क्लास का, कौन से शैवाल जिन्हें, जिनका प्रयोग हम लोग भोजन के रूप में करते हैं? पत्थर में, वो बर्फ में अंडे देती है, लेकिन वो क्या मैमल्स में आती है, ये भी तो बताइए आप। इसे बताएँगे कौन से शैवाल जिसका प्रयोग हम लोग भोजन के रूप में करते हैं। बिल्कुल सही है, अलवा, नॉस्टॉक, अम्बिलिकस, ये हमारे क्या हो जाते हैं, एक प्रकार के शैवाल हैं जिनका प्रयोग हम लोग खाने के लिए भी करते हैं। तो आज की सेशन इतना ही था, आज की क्लास में इतना ही था। कैसी लगी क्लास एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। सभी लोग बताएँगे। ये 46 क्वेश्चन थे और 50 मिनट थे, 50 मिनट में 46 क्वेश्चन हम लोगों ने किए हैं। तो आप सभी लोग बताएँगे आपको क्लास कैसी लगी। बाकी जो लोग रिकॉर्डिंग देखते हैं या फिर बाद में भी कमेंट करके ज़रूर से बता सकते हो आपको मेरी क्लासेस कैसी लग रही। बाकी अभी कंटिन्यू आपकी डेली तीन बजे क्लास होंगी। सैटरडे को बहुत स्पेशल सेशन था, लेकिन कुछ प्रॉब्लम हो गई जिसकी वजह से नहीं हो पाई, तो नेक्स्ट सैटरडे फिर से आएगा। दो घंटे का सेशन रखेंगे ताकि आपका पूरा कवर हो जाए। एमपीटेट वर्ग दो वाले जितने भी बच्चे हैं, सुपर टेट वाले बच्चे हैं, यूपी टेट वाले बच्चे हैं, साइंस का क्वेश्चन लेकर के आए, सेलेक्टेड क्वेश्चन न्यूमेरिकल के साथ में, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो। दो घंटे का बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन रहेगा, आप सभी को ज्वाइन करना है उसे। Thank you so much, take care, all the best. बढ़ते रहिए, सीखते रहिए, बने रहिए हमारे साथ में Teaching Wallah के साथ। Thank you.